हम फौजी इस देश की धड़कन है, हर दिल का हम प्यार माँ का तर्पण है। पूरा करने चले हर वचन साथियों, अब तुम्हारे हवाले वतन साथियों, अब तुम्हारे हवाले वतन साथियों। हम फौजी इस देश की धड़कन है, हर दिल का हम प्यार माँ का तर्पण है। हम फौजी इस देश की धड़कन है, हर दिल का हम प्यार माँ का तर्पण है। वंदे मातरम वंदे मातरम वंदे मातरम वंदे मातरम। जी नमस्कार, मैं विजय राजपुष्प और आपके अपने ही YouTube channel learner eyes by VRP पे आपका एक बार फिर से हार्दिक स्वागत है। तो आइए हम लोग part I summary of Indian civilization and culture, हम लोग आज देखेंगे सारांश भारतीय सभ्यता और संस्कृति का बिल्कुल आसान शब्दों में। सबसे पहले आप लोग एक बात ध्यान रखिएगा कि आपको जो चैप्टर पढ़ाई गई है शुरू से लेकर अंत तक, यानी पैसेज जो पैराग्राफ नंबर वन है वहां से लेकर 24 पैराग्राफ तक आप जाकर वीडियो को अपलोडेड है उसको जाकर एक बार देखिए और बहुत सारे क्वेश्चन आंसर कर दिए गए वो सब देखिए और फिर समरी को देखिए और जहां भी दिक्कत होती है कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट करें। तो आइए हम लोग स्टार्ट करते हैं summary of Indian civilization and culture. देखिएगा indian Civilization and Culture ये प्रोज पार्ट है, दो पार्ट होते हैं आपके इंग्लिश लिटरेचर में, एक होता है प्रोज और एक होता है पोएट्री, एक होता है गद्य और एक होता है पद। तो ये प्रोज पार्ट है, गद्य पार्ट है जिसमें लेख होते हैं, कहानियां होती है और ना जाने कि, कि बहुत सारे चीज आती है। लेकिन पोएट्री जो होता है उस पोएट्री में केवल और केवल कविताएं ही शामिल होती है। तो यह जो है याद रखिएगा, the prose name Indian Civilization and Culture is written by Mahatma Gandhi. यह जो गद्य है दिस प्रोज, यह गद्य नेम जिसका नाम है indian Civilization and Culture, भारतीय सभ्यता एवं संस्कृति, is written by Mahatma Gandhi. किसके द्वारा लिखी गई है? महात्मा गांधी के द्वारा। तो this prose name Indian Civilization and Culture is written by Mahatma Gandhi. यह गद्य indian Civilization and Culture Mahatma Gandhi द्वारा लिखा गया है। This prose is a comparative analysis of civilization and culture between Indian, India and the West. Bharat और पश्चिमी या भारत तथा पश्चिमी सभ्यता तथा संस्कृति पर आधारित, कंपैरेटिव का मतलब होता है तुलनात्मक लेख है। एक बार फिर से देख लिया जाए।
This prose is a comparative analysis of Indian civilization and culture या civilization and culture between India and the West, या भारत तथा पश्चिमी सभ्यता तथा संस्कृति पर आधारित एक तुलनात्मक लेख है, नहीं एक एसे है। ठीक है, यहाँ पे अगर आप एसे भी लिख दे तो कोई दिक्कत नहीं होगा। यहाँ पे कंपैरेटिव एसे है, एक निबंध है। In which Gandhi ji sketch out the distinguishing characteristic and unique features of Indian civilization and culture. In which इसमें गांधी जी, गांधी जी स्केच आउट रेखा चित्र, देखिए रेखा चित्र करना यानी उसका एक वर्ड के द्वारा तस्वीर पेश कर देना, जिसे रेखांकित भी कहते हैं। स्केच आउट द डिस्टिंग्विशिंग यानी अंतर को किसके, कैरेक्टरिस्टिक माने उसके गुण को, and unique features of Indian civilization and culture, भारतीय सभ्यता के जो यूनिक फीचर है, यूनिक का मतलब क्या होता है, एक अनोखा, सबसे हटकर जो उनकी गुण है उसको क्या किया है उन्होंने स्केच आउट रेखा चित्र करने का प्रयास किए हैं, यानी जिसमें गांधी जी ने भारतीय सभ्यता तथा संस्कृति के विशिष्ट लक्षण तथा मूल अंतर को रेखा चित्र किए हैं। This article, यह जो आर्टिकल है, आर्टिकल माने लेख, या इस कह सकते हैं यहाँ पे आर्टिकल की जगह हम एसे का भी प्रयोग कर सकते हैं। तो this article लिखा है कि this essay also shows the dedication and devotion of Gandhi ji towards India. यह लेख जो है गांधी जी का भारत के प्रति समर्पण तथा उपवास को भी जाहिर करता है। एक बार फिर से देखिएगा इस लाइन को। This essay, यह लेख आल्सो शोज the, दिखाता है डेडिकेशन, समर्पण एंड डिवोशन और उपवास को गांधी जी टुवार्ड्स इंडिया, किसके प्रति, भारत के प्रति। यह लेख गांधी जी का भारत के प्रति समर्पण तथा उपवास को भी जाहिर करता है। एक बार फिर से देखिए, the prose name Indian civilization and culture, the prose name, this prose name इस गद्य का नाम है, या यह जो गद्य है, this prose माने क्या है, यह गद्य indian civilization and culture, भारतीय सभ्यता एवं संस्कृति is written by Mahatma Gandhi, Mahatma Gandhi के द्वारा लिखा गया है। And this prose is a comparative essay of civilization and culture between India and the West. This prose, यह जो गद्य है, कंपैरेटिव, कंपैरेटिव माने तुलनात्मक, एसे माने लेख, तुलनात्मक लेख है किसका, ऑफ सिविलाइजेशन एंड कल्चर, सभ्यता और संस्कृति का, बिटवीन किसके बीच का, India and the West, Bharat और पश्चिम।
In which Gandhi ji sketch out the distinguishing characteristic and unique features of Indian civilization and culture, जिसमें गांधी जी ने भारतीय सभ्यता और संस्कृति के विशिष्ट लक्षण तथा मूल अंतर को रेखाचित्र किए हैं या किया है, किए हैं तो और अच्छे हो जाएँगे। This essay also shows the dedication and the devotion of Gandhi ji towards India. यह लेख गांधी जी का भारत के प्रति समर्पण तथा उपवास को भी जाहिर करता है। तो देखते हैं हम लोग नेक्स्ट आपका जो लाइन है दिस आर्टिकल. देखिए आर्टिकल का मतलब होता है यहाँ पे लेख का निबंध बोलते हैं या एसे जिसको आप कहते हैं। This article is one of the best literary work. देखिएगा लिटरेरी वर्क का अर्थ होता है साहित्यिक रचना। रचना समझते हैं ना, जैसे हम बोलते हैं आ, कोई भी कोई किताब जब लिखता है, जैसे रघुवंशम जो किताब है कालिदास ने लिखा है, तो उसको हम कहेंगे कि Raghuvamsham is works of Kalidas. Works का मतलब होता है कृति, रचना, जो लिखता है ना वो लिखा जाता है उसी को कृति कहते हैं। तो दिस आर्टिकल, यह लेख जो है, is one of the best literary work. Best का मतलब क्या होता है? सबसे अच्छा, सर्वश्रेष्ठ। लिटरेरी वर्क माने साहित्यिक रचना, साहित्यिक काम जिसको बोलते हैं। One of the, one of the माने होता है एक है, मतलब बहुत, ऐसे तो बहुत सारे ना रचना किए गए हैं, उस बहुत में से एक यह भी सर्वश्रेष्ठ, जो किसके द्वारा लिखी गई है? Mahatma Gandhi, by Mahatma Gandhi. This article is one of the best literary work of by Mahatma Gandhi. यह लेख महात्मा गांधी द्वारा सर्वश्रेष्ठ साहित्यिक रचना में एक है। इन दिस आर्टिकल, इस लेख में गांधी जी हैज एम्फेसाइज्ड, गांधी जी ने एम्फेसाइज्ड माने होता है जोर देना, एम्फेसिस माने जोर और एम्फेसाइज्ड माने जोर दिया, दैट की द indian Civilization, भारतीय सभ्यता एंड और कल्चर और संस्कृति can not be competed. Compete का मतलब होता है मुकाबला करना, और कैन नॉट बी कंपीटेड मतलब मुकाबला नहीं की, की जा सकती या नहीं कर सकता है by any other civilization in the world, दुनिया में एनी अदर और दूसरा सभ्यता, यानी क्या कह सुनिएगा, in this article Gandhi ji has emphasized that the Indian civilization and culture can not be competed by any other civilization in the world. इस लेख में गांधी जी स्पष्ट तौर पे कहते हैं कि दुनिया में अनेकों सभ्यता, उनमें से एक तो है सर्वश्रेष्ठ, लेकिन इस सभ्यता की तुलना, इस सभ्यता से आ, कह सकते हो कि मुकाबला कोई और सभ्यता नहीं कर सकती। किससे? भारतीय सभ्यता से। क्यों नहीं कर सकती है भाई? तो बिकॉज, क्योंकि इट्स फाउंडेशन, फाउंडेशन माने आधार, जैसे घर बनाते हैं तो हम लोग फाउंडेशन देते हैं ना, तो कहता है कि इट्स फाउंडेशन, इसका आधार इज बेस्ड आधारित है ऑन मॉरलिटी, नैतिकता and restriction of human wants, और मान किसके, मनुष्य के आवश्यकताओं पे लगाम लगाने पर आधारित है या मनुष्य के आवश्यकताओं पर नियंत्रण करने का क्या है, यह एक आधार है। फिर से सुनिएगा, बिकॉज इट्स फाउंडेशन, क्योंकि इसका जो आधार है इज बेस्ड ऑन, आधारित है किस पर, morality and restriction of human wants, मनुष्य के इच्छाओं का रोक और किस पर, नैतिकता पर कौन चीज है, बेस्ट है, आधारित है। कौन सा, इट्स फाउंडेशन, किसका फाउंडेशन, किसका आधार, भारतीय सभ्यता का। Gandhi ji also points out, Gandhi ji यह भी इशारा करते हैं, Gandhi ji also points out, points out माने इशारा करना या बताना, गांधी जी भी बताते हैं दैट की इट क्रिटिसाइजर, क्रिटिसाइजर माने जो आलोचक है, जो आलोचना करने वाला है, put the changes, put the charges against it, put the charges, charge माने आरोप लगाते हैं, अगेंस्ट इट, भारत के खिलाफ, that Indian civilization is a civilization of ignorant uncivilized people because they don't accept any changes. वो आरोप लगाते हैं भारत के सभ्यता के बारे में क्या कि indian Civilization, भारतीय सभ्यता is a civilization of ignorant, भारतीय सभ्यता किस प्रकार की सभ्यता है, तो अज्ञानियों का, एंड अनसिविलाइज्ड, असभ्य लोगों का, बिकॉज क्योंकि they don't accept any changes, क्योंकि यह किसी भी प्रकार के बदलाव को स्वीकार नहीं करता है। गांधी जी ने यह भी इशारा किए हैं कि इसके आलोचक यह इल्जाम लगाते हैं, आरोप लगाते हैं कि भारतीय सभ्यता जाहिल तथा सब लोगों की सभ्यता, क्योंकि ये कोई परिवर्तन को नहीं अपनाता है। मतलब indian Civilization जो एक ऐसी सभ्यता है जिसे इसके जो खिलाफ है, जिसको आरोप लगाते हैं इसके विरोधी जो है, वो कहते हैं कि भारत की सभ्यता जो है एक ऐसी सभ्यता इग्नोरेंट है, अज्ञानियों, अज्ञानी लोगों का है, अनसिविलाइज्ड असभ्य लोगों का है, और they don't accept any change, या किसी भी प्रकार के बदलाव को स्वीकार नहीं करता है। तो आइए देखते हैं इसके समरी को आगे। But Gandhi ji thinks it differently as per him at the main reason behind that the Indian civilization is flourishing is its immovability and it is its glory. देखते हैं शब्द बाय शब्द। बट लेकिन Gandhi ji thinks it, Gandhi ji इसे सोचते हैं डिफरेंटली, डिफरेंटली माने कुछ अलग तरीके से। But Gandhi ji thinks it differently, लेकिन गांधी जी अलग तरीके से इसे थिंक्स माने सोचते हैं। एज पर हिम, उनके हिसाब से, एज पर हिम का मतलब होता है उनके हिसाब से, the main reason behind that, ध्यान दीजिएगा, the main reason behind that, इसके पीछे जो मुख्य कारण है, the indian civilization is flourishing, जो भारतीय सभ्यता फल फूल रही है, फ्लोरिशिंग माने फलना फूलना या आगे बढ़ना, is its immobility and it is its glory, उसकी अटलता है। इमोबिलिटी माने क्या होता है, उसकी यहाँ पे इट्स इस तरीके से होगा, उसकी अटलता, अचलता, स्थिरता, and it is its glory, और यही उसकी क्या है, महिमा है। ग्लोरी माने महिमा। एक बार फिर समझिए अच्छा से थोड़ा। बट लेकिन Gandhi ji thinks it differently, Gandhi ji अलग तरीके से इसे सोचते हैं। एज पर हिम, उनके अनुसार, द मेन रीजन बिहाइंड, इसके पीछे जो मेन कारण है, मुख्य कारण है, that the indian civilization is flourishing, जो भारतीय सभ्यता फल फूल रही है, is its immobility, इसकी जो अचलता है, जो इसकी स्थिरता है, इसकी अटलता है, and it is its glory, और यही उसकी महिमा। जो उसकी अटलता मैंने समझ रहे हैं, जो अपने आप में बदलाव नहीं करता, जैसा है उसी को क्या कर रहा है, आगे बढ़ाने का कोशिश कर रहा है, और वही उसकी क्या है, महिमा है। महिमा माने उसकी समृद्धि है, उसकी अच्छाई है। If we change the foundation of our civilization, अगर we means हम लोग, चेंज बदलेंगे या बदलते हैं, the foundation of our civilization, अपनी सभ्यता के फाउंडेशन को, आधार को, we will lose our moral fibre, मतलब क्या हो जाएगा, हम अपना चरित्र खो देंगे। मोरल फाइबर माने क्या होता है, चरित्र। And our condition would become pitiable, और हमारी दशा कैसी हो जाएगी, दयनीय हो जाएगा। पिटिएबल माने क्या होता है, दयनीय होना। तो लूज आवर मोरल, मोरल माने नैतिक, फाइबर माने चरित्र। अगर हम नैतिक चरित्र को क्या कर देंगे, अगर हम खो देंगे तो हमारी स्थिति कैसी हो जाएगी, दयनीय हो जाएगी, खराब हो जाएगी। Western civilization is based on the indefinite multiplying of the human wants. पश्चिमी सभ्यता अनंत मानवीय इच्छाओं की पूर्ति पर टिकी हुई है, जो जिसकी बहुत सारी इच्छाएं हैं। हाउएवर, जबकि या किसी तरीके से indian civilization based on restricting of those wants, भारतीय सभ्यता इन इच्छाओं पर लगाम लगाने पर है। तो ये था summary of indian civilization and culture.
Has written by Mahatma Gandhi and it is an essay. तो आप इसे बार-बार देखें, नोट्स बना लें, आप स्क्रीनशॉट ले लें इसे और बार-बार आप इसे पढ़ें। और किसी भी प्रकार की समस्या है तो आप इसे कमेंट करें। आज बस इतना ही, मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। बहुत जल्द आपके लिए लेकर आ रहा हूं class 12th Bihar board school examination board का जो नेक्स्ट चैप्टर है, सेकेंड चैप्टर, वही चलेगी। तो बने रहिए और देखते रहिए। Thanks for watching, keep watching. जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।